हेलो दोस्तों, मैं हूं Akash Deep Verma, Hindi voice notes YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम लोग विजयनगर साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे और लगभग हम लोग तीन से चार video में विजयनगर साम्राज्य का संपूर्ण इतिहास को कंप्लीट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल HindiVoice notes को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको इंडियन हिस्ट्री के साथ साथ और भी अदर सब्जेक्ट के नोट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेश टॉपिक हमारा विजयनगर साम्राज्य। देखिए, विजयनगर साम्राज्य का स्थापना हुआ था तेरह सौ छत्तीस में और इस साम्राज्य का अंत हुआ था सोलह सौ छियालीस में। लगभग तीन सौ दस वर्षों का इतिहास रहा है विजयनगर साम्राज्य का। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक माने जाते हैं हरिहर तथा Bukka. ये दोनों सगे भाई थे और ये दोनों हरिहर तथा Bukka गोपाल समुदाय के थे और यादव वंश से संबंधित थे। सर्वप्रथम हरिहर तथा Bukka काकती वंश के शासक के सेवा में थे और विद्यारण्य ने इन दोनों को हिंदू धर्म में दीक्षित किया और नारायण की सहायता से इन्होंने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की, जो कि एक वेदों के भाष्यकार थे। नारायण वेदों के एक भाष्यकार थे और इन्हीं की सहायता से हरिहर तथा Bukka ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। विजयनगर साम्राज्य के प्रथम शासक बनते हैं हरिहर और इस साम्राज्य में संगम वंश के अंतर्गत अंतिम शासक बनते हैं विरूपाक्ष द्वितीय, जो कि संगम वंश के थे। तो इस साम्राज्य में हम लोग चार वंश पढ़ेंगे। विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत हम लोग चार वंश के बारे में पढ़ेंगे। पहला है संगम वंश, जिसका शासनकाल था तेरह सौ छत्तीस से चौदह सौ पचासी तक। संगम वंश जिसका शासनकाल था तेरह सौ छत्तीस से चौदह सौ पचासी तक। दूसरा वंश हम लोग पढ़ेंगे Saluv vanse और इसका शासनकाल था चौदह सौ पचासी से पंद्रह सौ पांच तक। फिर तीसरा हम लोग पढ़ेंगे Tuluv vanse और इसका शासनकाल था पंद्रह सौ पांच से पंद्रह सौ सत्तर तक। फिर अंतिम वंश पढ़ेंगे हम लोग Arvindu vansh और इसका शासनकाल था पंद्रह सौ सत्तर से सोलह सौ छियालीस तक। तो सबसे पहले देखते हैं हम लोग संगम वंश, जिसका शासनकाल था तेरह सौ छत्तीस से चौदह सौ पचासी तक। देखिए संगम वंश, संगम वंश के प्रथम शासक बनते हैं हरिहर और इस वंश के अंतिम शासक बनेंगे विरूपाक्ष द्वितीय। हरिहर प्रथम, इसका शासनकाल था तेरह सौ छत्तीस से तेरह सौ छप्पन तक। हरिहर के द्वारा प्रथम राजधानी बनाया गया था अनेगोंडी को और द्वितीय राजधानी ये लोग बनाते हैं विजयनगर को। देखिए हरिहर के द्वारा पहली बार जो राजधानी बनाया गया था वह अनेगोंडी को बनाया गया था। उसके बाद यह विजयनगर को अपनी दूसरी राजधानी बनाते हैं और हरिहर को दो समुद्रों का स्वामी कहा जाता है। और हरिहर के ही शासनकाल में बहमनी साम्राज्य के साथ संघर्ष प्रारंभ हुआ था और इस संघर्ष प्रारंभ होने का कारण था रायचूर के किले को लेकर अधिकार। देखिए हरिहर प्रथम के शासनकाल में ही बहमनी साम्राज्य के साथ संघर्ष प्रारंभ हुआ था और इसका कारण था रायचूर के किले को लेकर अधिकार को लेकर बहमनी साम्राज्य और संगम वंश में विजयनगर साम्राज्य के बीच संघर्ष प्रारंभ हुआ था। देखिए हरिहर प्रथम ने होयसल राज्य को अपने राज्य में मिलाया था। Harihar प्रथम ने होयसल राज्य को अपने राज्य में मिलाया था। Harihar प्रथम के पुत्र थे कंपा। Harihar प्रथम के पुत्र थे कंपा और इन्होंने जीता था मदुरई को। और कंपा की पत्नी का नाम था गंगा देवी। Harihar पुत्र Harihar के पुत्र का नाम था कंपा और कंपा की पत्नी का नाम था गंगा देवी। इसके द्वारा रचना किया गया था मदुरई विजय का। देखिए, कंपा के द्वारा जीता जाता है मदुरई और इनकी पत्नी गंगा देवी के द्वारा रचना किया जाता है मदुरई विजय का। उसके बाद शासक बनते हैं Harihar के बाद Bukka प्रथम। देखिए, इसका शासनकाल था, Bukka प्रथम का शासनकाल था तेरह सौ छप्पन से सत्रह सौ सतहत्तर तक। ये Harihar प्रथम के भाई थे और इन्होंने उपाधि धारण किया था वेद मार्ग प्रतिष्ठान का उपाधि इन्होंने धारण किया था। और Bukka प्रथम को तीन समुद्रों का स्वामी कहा जाता है। देखिए, Harihar प्रथम को दो समुद्रों का स्वामी कहा जाता था और उनके भाई Bukka प्रथम को तीन समुद्रों का स्वामी कहा जाता था। और इन्हीं ने ही दक्षिण भारत में वैदिक संस्कृति का प्रसार किया था। इन्हीं के शासनकाल में ही दक्षिण भारत में वैदिक संस्कृति का प्रसार हुआ था। इन्हीं इन्हीं को ही श्रेय दिया जाता है वैदिक संस्कृति वैदिक संस्कृति का दक्षिण भारत में प्रसार का। और इस प्रसार में मदद करते हैं सायण, जो कि वेदों के भाष्यकार थे। उसके बाद नेक्स्ट शासक देखते हैं हम लोग। देखिए, Bukka प्रथम के बाद विजयनगर साम्राज्य में शासक बनते हैं Harihar द्वितीय और इनका शासनकाल था तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ चार तक और उन्होंने उपाधि धारण किया था महाराजाधिराज राज परमेश्वर राजव्यास का इन्होंने उपाधि धारण किया था। उसके बाद शासक बनते हैं विरूपाक्ष राय और इनका शासनकाल था 1404 से 1405 तक, केवल एक वर्ष का। उसके बाद फिर शासक बनते हैं विजयनगर साम्राज्य में Bukka द्वितीय और इनका शासनकाल था 1405 से 1406 तक। उसके बाद शासक बनते हैं Devray pratham और इनका शासनकाल था 1406 से 1422 तक और इन्हीं के शासनकाल में इटली यात्री आया था निकाल कोटी और इनकी पत्नी। देखिए, Devray pratham के शासनकाल था 1406 से 1422 तक और इन्हीं के शासनकाल में एक इटली इटली यात्री आया था निकाल कोटी और उनकी पत्नी। दोनों विजयनगर की यात्रा पर आए थे और इन्हीं के अनुसार, निकाल कोटी के अनुसार Devray pratham के द्वारा तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाकर नहर का निर्माण करवाया गया था। देखिए, Devray pratham के शासनकाल में इटली यात्री आया था निकाल कोटी और उनकी पत्नी विजयनगर साम्राज्य की यात्रा करने में के लिए और निकाल कोटी के अनुसार ही Devray pratham के द्वारा तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाकर नहर का निर्माण करवाया गया था। Devray pratham ने संरक्षण दिया था श्रीनाथ को, जो कि एक तेलुगु कवि थे और इनकी रचना है हर विलास। देखिए, Devray pratham ने श्रीनाथ को संरक्षण प्रदान किया था, जो कि एक तेलुगु कवि थे और इनकी रचना है हर विलास। उसके बाद शासक बनते हैं Devray pratham के बाद रामाचंद्र राय और इसका शासनकाल था 1422 में। उसके बाद शासक बनते हैं वीरा विजय Bukka राय।
रामचंद्र राय के बाद शासक बनते हैं वीरा विजय Bukka राय और इसका शासनकाल था 1422 से 1424 तक। उसके बाद देखते हैं हम लोग देवराय द्वितीय, इसके बाद शासक बनते हैं देवराय द्वितीय और इसका शासनकाल था 1422 से 1446 तक और इन्होंने उपाधि धारण किया था, देवराय द्वितीय ने उपाधि धारण किया था इमाडी देवराय, जिसका अर्थ होता है शक्तिशाली देवराय। इन्होंने उपाधि धारण किया था इमाडी देवराय, जिसका अर्थ होता है शक्तिशाली देवराय, और उपाधि धारण किया था गज बेटकर, जिसका अर्थ होता है हाथी का शिकारी। देखिए इनके द्वारा दो उपाधि धारण किया गया था देवराय द्वितीय के द्वारा, इमाडी देवराय जिसका अर्थ होता है शक्तिशाली देवराय, और दूसरा उपाधि धारण किया गया था गज बेटकर, जिसका अर्थ होता है हाथी का शिकारी। इसको इस वंश का देखिए देवराय द्वितीय को इस वंश का सबसे शक्तिशाली और विद्वान शासक माना जाता है। देवराय द्वितीय को संगम वंश का सबसे शक्तिशाली और विद्वान शासक माना जाता है। देखिए पतंजलि के महाभाष्य पर इन्होंने टीकाएं लिखी है। देवराय द्वितीय ने पतंजलि के महाभाष्य पर टीकाएं लिखी है और इन्होंने बल दिया था समुद्री व्यापार पर। देवराय द्वितीय के द्वारा समुद्री व्यापार पर बल दिया गया था। देवराय द्वितीय ने अपनी सेना में तुर्क धुरंधरों को भर्ती किया और साथ ही मुसलमानों को भी भर्ती करवाया।
दो हज़ार।
अपनी सेना सौ तुर्क धुरंधरों के साथ मुसलमानों की भी भर्ती प्रारंभ करवाया। इन्होंने दमन किया था कोडविंदु राज्य का और इनके मंत्री थे, देवराय द्वितीय के मंत्री थे लकना और इनको कहा जाता था समुद्र का स्वामी। देखिए देवराय द्वितीय को देवराय द्वितीय को श्रीनाथ के द्वारा कवि सार्वभौम का उपाधि दिया गया था। इन्होंने वेलम के शासक को विजयनगर की प्रभुसत्ता स्वीकार करने के लिए विवश किया था। देखिए देवराय द्वितीय ने वेलम के शासक को विजयनगर की प्रभुसत्ता स्वीकार करने के लिए विवश किया था। देखिए इसी इसके शासनकाल में, देवराय द्वितीय के शासनकाल में फारस का दूत अब्दुल रजाक आया था विजयनगर की यात्रा पर। फिर देवराय द्वितीय के बाद शासक बनते हैं मल्लिकार्जुन राय और इसका शासनकाल था 1446 से 1465 तक। उसके बाद शासक बनते हैं विरूपाक्ष राय द्वितीय और यही संगम वंश के अंतिम शासक थे। उनका शासनकाल था 1465 से 1485 तक। ये संगम वंश के अंतिम शासक थे। तो इस पार्ट में हम लोगों ने विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत संगम वंश के बारे में पढ़ा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।